देर रात करीब एक बजे गुप सुचना के अधार पर फत्वा थाना अंतरगत सुपन चक फोरलेंड पर बिदेशी सराब सहित एक ट्रक टाटा ग्यारह जिरो नौ रेश्टरड नमबर है HR 46C 7309 जब्द किया गया है और चालक सहित दो ब्यक्तियों को गिरफतार कर लिया गय वही बिदेशी सराब की गिंती की जा रही है बता दे कि पटना सिटी के अगम कुआ थाना चेतर के जीरो माइल के पास गुप सुचना के अधार पर उत्पाद विभाग की टीम ने अस्थानिये थाना के साथ मिलकर गुप सुचना के अधार पर एक कंटेनर को जब्द किया तो भूसा से भड़े बोरों के साथ भारी मातरा में हर्याना निरमित बिदेशी सराब मिला। भूसा के आड में सराब की बड़ी खेफ हर्याना से पटना इस्थित बक्तियार पूर जा रही थी, तभी उतपाद विभाग ने जीरो माइल इस्थित एनेस तीस पर पकर लिया, जिससे पुलिस ने बिदेशी सराब और भूसा से भरे कंटेनर को जब्द कर ड्राइबर और खलासी को गिरफतार कर लिया, गिरफतारी के बाद मामले की जांच में पुलिस जुड़ गई, गौर तलब है कि उतपाद विभाग की टीम पर वो को मद्दे नजर रखते हुए सराब माफियाओं पर पैनी नजर रखी हुई है, फटुआ थाना चेतर के सुपन चक फोर ल से भारी मातरा में बिदेशी सराब जब्त किया, साथ ही ड्राइवर और खलासी को गिरफतार कर मामले की जांच में जुड़ गई, उतपाद विभाग के सहायक आयूक किसोर कुमार साहा ने बताया कि हरियाना से बेगू सराय बिदेशी सराब से भड़ा ट्रॉक डिलेवरी देने जा रहा था, लेकिन ट्रॉक ड्राइवर को सराब तसकर से ही लाइन अप नहीं होने के कारण, वहां रास्ता भटक कर फतुवा फोर लेन इस्थित सुपन चक पहुंच गया, जहां उतपाद विभाग के टीम और अस्थानिये पुलिस ने मौके पर बिदेशी सराब स बरा ट्रॉक को जब्त कर मामले की जांस में जुट गई है, पटना संग्वादा था, धरमेंदर कुमार के रिपोर, नम्में खुलाद, सुपन चक, पूर लेन इस्थित साथ, पूर लेन इस्थित साना अंतर राच, अट्र नाम और प्ताजिये साथ? नाम अश्रिनी सुमारावन ने भी तक मधनी सर चादल पतना है